आज हम Suzuki Burgman स्ट्रीट 125 का spark-plug चेंज करने के प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे और हम क्यों उसे चेंज करेंगे वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। मेरे लास्ट वीडियो में मतलब कि gear oil and engine oil change video में toward the end of the video जो स्किप ना करके पूरा वीडियो देखते हैं वो ये ज़रूर नोटिस किए होंगे कि जब मैं स्टार्ट कर रहा था इंजन को तब वो स्मूथली स्टार्ट नहीं हो रहा था, इग्निशन में टाइम ले रहा था, मतलब कि सेल्फ स्टार्ट बटन दबाते ही स्टार्ट हो जाना चाहिए, पर ये खींच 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 करके उसके बाद स्टार्ट ले रहा था, एक बार में स्मूथ स्टार्टिंग नहीं हो रहा था। हम आपको एक बार फिर से वो पार्ट दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि स्मूथ स्टार्टिंग ये नहीं है Suzuki Burgman स्ट्रीट का, क्योंकि सुजुकी का जो स्टार्टिंग सिस्टम है ये बहुत ही बेहतरीन स्टार्टिंग सिस्टम है और एक ही टच में स्टार्ट हो जाता है। तो खास करके इसीलिए मुझे spark-plug चेंज करना पड़ेगा। तो Suzuki Burgman स्ट्रीट 125 का spark-plug चेंज करने के लिए सीट के नीचे का जो बोल्ट्स एंड स्क्रूज है उसे हटाना पड़ता है। बूट स्पेस में तीन बोल्ट होता है, उन तीन बोल्ट्स को अनस्क्रू करना पड़ता है। ये तीन बोल्ट्स आठ नंबर के टी स्पैनर से खुलता है और चार स्क्रूज होता है, दो एकदम सीट के सामने के तरफ और दो सीट के एकदम पीछे के तरफ। तो ये तीन बोल्ट्स और चार स्क्रूज हटाने के बाद हम पूरे सीट और बूट स्पेस असेंबली को स्कूटर से डिटैच कर सकते हैं। सामने का जो एक छोटा सा कवर है उसे भी हटाना पड़ता है। उसे हटाने के लिए उसका जो दो लॉक होता है, एक खास किस्म का लॉक है सुजुकी का, इसे हटाना पड़ता है। इसको हटाने का प्रोसीजर अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो मिडल का हिस्सा है इसको आप थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये अंदर चला जाएगा। उसे आप पूरा प्रेस करके अंदर की तरफ से पुल आउट भी कर सकते हैं, तो ऊपर का जो हिस्सा है ये बाहर निकल आएगा। तो ऐसे ये अनलॉक हो जाता है। हम आपको दोनों तरफ का दिखा रहे हैं। तो इसे अनलॉक करने के बाद फ्रंट का जो कवर है वो बाहर आ जाएगा, तो इंजन कंपार्टमेंट का पूरा एक्सेस हमको मिल जाएगा। उसके बाद spark-plug का जो पोजीशन है वो आप देख सकते हैं। तो वहाँ पे हाथ घुसा के spark-plug का जो कैप है उसे हटाना पड़ता है। यहाँ पे स्पेस कम है इसलिए सावधानी से काम करना ज़रूरी है। तो स्पार्क प्लग के कैप को हटाने के बाद इस स्कूटर के टूल बैग में ही एक टूल दिया जाता है। इस टूल को स्पार्क प्लग चैम्बर में डाल के स्पार्क प्लग में फंसा के आप धीरे से एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से या हाथ से, तो ये खुल जाएगा। ये स्पार्क प्लग बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होता है, बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं होता है, इसलिए थोड़ा सा प्रेशर लगाते ही ये अनस्क्रू हो जाता है। तो स्पार्क प्लग को आप अनस्क्रू कर लीजिए। स्पार्क प्लग लॉन्ग थ्रेडेड होता है, मतलब कि इसका जो थ्रेड का हिस्सा होता है वो बहुत ही लंबा होता है, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा स्क्रू आउट करना पड़ेगा इसको। तो ये स्पार्क प्लग हमने बाहर कर लिया। आप, आप देख सकते हैं इसमें कितना ग्रीजी एलिमेंट जमा हुआ है और कैसे ये बर्न हो चुका है, इसलिए इसमें प्रॉपर स्पार्क जनरेट नहीं हो रहा था और एक ही बार में प्रॉपर स्टार्टिंग नहीं हो रहा था। आप क्लियरली देख सकते हैं ये बिल्कुल ही ठीक ठाक नहीं है, इसका कंडीशन बहुत ख़राब है। ये बहुत ज़्यादा ग्रीजी होना ये कोई ठीक बात नहीं है। ये किस लिए हुआ है इसके बारे में भी हम बाद में एक वीडियो बनाएंगे। तो इसका जो टिप का हिस्सा है ये आप देख सकते हैं, जो अंदर का इलेक्ट्रोड है वो थोड़ा सा गल गया है, तो गैप बढ़ गया है दोनों इलेक्ट्रोड के बीच, इसलिए ये प्रॉपरली स्पार्क जनरेट नहीं कर पा रहा था और स्टार्टिंग में दिक्कत आ रहा था। इसका जो नंबर है ये है M R seven E nine. तो अभी इसे हम चेंज करेंगे। इसके लिए मैं सुजुकी से ही जेन्युइन स्पेयर पार्ट खरीद के लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं ये M R seven E nine spark plug ही है, ये नया है सुजुकी का। तो इसे हम इसमें फिट करेंगे। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये कोई भी कर सकता है। इसे आप उस टूल में लगा के या हाथ से अंदर में डाल के स्क्रू इन कर सकते हैं। तो इस बार क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये स्क्रू इन हो जाएगा। ये भी बहुत ज़्यादा स्क्रू इन होता है और पूरा स्क्रू इन करने के बाद एक स्क्रू ड्राइवर के मदद से आप इसको टाइटन कर सकते हैं। ध्यान में रखिए बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है और बहुत हल्का भी नहीं छोड़ना है, इसको मीडियम टाइट करना है। ऐसे टाइट करना है कि ये जैकिंग से बाहर ना निकल आए, लूज ना हो जाए, और ऐसे भी नहीं टाइट करना है कि इसका थ्रेड जो है ये ख़राब हो जाए, क्योंकि इंजन चैम्बर में किसी भी थ्रेड को अगर कोई नुकसान पहुंचता है तो वो इंजन के लिए बहुत बड़ा खतरा पैदा कर देता है। तो स्पार्क प्लग को स्क्रू इन करने के बाद उसका जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रोड कनेक्टर है उसे हम प्लग इन कर देंगे, मतलब कि उसका जो कैप है उसे हम लगा देंगे। इसे भी अच्छी तरीके से पुश करके लगाना ज़रूरी है, ये लूज रह जाएगा तो स्पार्किंग में और कनेक्शन में प्रॉब्लम आएगा। तो स्पार्क प्लग को प्रॉपरली इंस्टॉल करने के बाद अभी हम इसे स्टार्ट करेंगे, तो आप देखिए क्या फ़र्क पड़ता है।
आप देख सकते हैं कि ये कितना स्मूथ स्टार्ट हो रहा है और एक ही बार में स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों, spark-plug एक ऐसा पार्ट है आपके व्हीकल का जो कि आपके इंजन के भीतर का हेल्थ बता देता है। ये जो मेरे spark-plug में बहुत ज़्यादा ग्रीजी एलिमेंट दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हो सकता है कि इंजन में कुछ गड़बड़ी हो, वाल्व सेक्शन में कोई प्रॉब्लम हो, या कहीं पर कोई सील टूटा हो या सील डैमेज हो गया हो, ऐसा भी हो सकता है। पर जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तब मैं इसे इंस्पेक्ट कर चुका होऊँगा, क्योंकि इसके बाद मैं तीन चार दिन राइड करूँगा, उसके बाद ही ये वीडियो पब्लिश होगा। spark-plug में एक्स्ट्रा ग्रीज का कारण, ये जो ऑयली सब्सटेंस का कारण क्या है, ये मैं दूसरे वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा, और आप इसे कैसे मेंटेन कर सकते हैं और आप इसे कैसे रोक सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। प्राइमरीली मैं बता देता हूं कि ये जो spark-plug में extra greasy element oily substance जो दिखता है, ये किसी भी कारणवश spark-plug chamber में या इग्निशन चेम्बर में ज़्यादा ऑयल का प्रेजेंस दिखाता है, जो कि ठीक साइन नहीं है। हो सकता है कि ये greasy substance, oily substance engine oil हो, नहीं तो ज़्यादा फ्यूल हो इग्निशन चेम्बर में। तो इसे हम एनालाइज करके और एक वीडियो बनाएंगे और इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी हम सारे कवर्स को लगा देते हैं। पहले जो फ्रंट का कवर है इसे लगा देते हैं और जो इसका खास लॉक है उसे हम कैसे लगाते हैं आप देख लीजिए। बाहर का जो हिस्सा है उसे हम पहले प्लग इन कर देते हैं, उसके बाद उसके बीच का जो हिस्सा है उसको धीरे से पुश इन कर देते हैं। अब देख लीजिए कैसे हम इसे करते हैं। ये फ्रंट का हिस्सा जब अब लगाते हैं तब आपको ये ध्यान में रखना पड़ता है कि मेन बॉडी का जो पार्ट है उसके साथ ये लॉक में फिट हो जाना चाहिए, क्योंकि ये लॉक जो है ये लूज होता है। तो लॉक्स को अच्छी तरीके से आपको फिट कर देना है, नहीं तो ये फ्रंट का कवर और रेयर के हिस्सों के बीच गैप दिखाई देगा और वो देखने में अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि ये जो हिस्सा है ये थोड़ा सा फ्लिम्जी है, पूरा प्लास्टिक पार्ट है, प्लास्टिक बॉडी है। तो पूरा सेट करने के बाद, लॉक्स के भीतर सेट करने के बाद पहले हम seat and boot space assembly को प्लेस कर देंगे और उसके बाद बोल्ट्स को लगाएंगे, क्योंकि यही फ्रेम के साथ इस हिस्से को पकड़ के रखता है। उसके बाद स्क्रूज जो है वो हम लगा देंगे। तो अभी हम आपको फिर से एक बार स्टार्ट करके दिखाना चाहेंगे कि कैसे ये एक ही पुश में, एक ही बार में स्मूथली स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि बर्गमैन स्टार्ट होता है। आप देख सकते हैं, हम आपको बार-बार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी एक कंपैरिजन देख लीजिए कि spark-plug डालने से पहले कैसे स्टार्ट हो रहा था और spark-plug डालने के बाद कैसे स्टार्ट हो रहा है।
तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में सुजुकी बर्गमैन में ये सारा कुछ करने के बाद मेरे राइडिंग एक्सपीरियंस के साथ। तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।